Hello friends, welcome to my channel Nupur YumTum. आज मैं आपके साथ शेयर करूंगी Beetroot की recipe. यहाँ पे मैंने Beetroot ले लिए, ये खेतों से आई थी, बहुत ही ताज़ी, बहुत ही बढ़िया chukundar है। और मैंने इसको छील, अच्छे से धोने के बाद छील लिया। ये रेसिपी मैंने एक बार रील में देखी थी तो मैंने सोचा मैं भी ट्राई करती हूँ आप लोगों के साथ। फिर मैंने इसको छीलने के बाद इसको अच्छे से धो के और फिर इसको गोल गोल चंदे की शेप में काट लेंगे धोने के बाद। इसी तरह मैं सारे chukundar को इसी शेप में, ना ज़्यादा मोटा ना ज़्यादा पतला, इसी तरीके से आप लोग काट लीजिएगा। एक बार आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। जिन लोगों को chukundar और या Beetroot पसंद है वो लोग बहुत ही इसको शौक़ से खाएंगे। मैंने भी ट्राई किया, मुझे ये अच्छी लगी बनाने के बाद। मैंने इसको एक बोल में ट्रांसफ़र करने के बाद इसमें थोड़ा तेल डाला। आप कोई भी कुकिंग Oil ले लीजिएगा। इस फिर मैंने इसमें थोड़ा सा नमक डाला, थोड़ी सी नमक अपने स्वाद के अनुसार ऐड कीजिएगा। थोड़ी सी लाल मिर्च डाली, थोड़ी सी Haldi डालकर इसको अच्छे से मिक्स कर लिया। जो लोग मेरे चैनल से नहीं जुड़े और मेरी वीडियो अच्छी लग रही है थोड़ी सी भी, तो उसको ज़रूर सब्सक्राइब करें। इन सबको मिक्स करने के बाद इस तरीके से मिक्स कर लेंगे। फिर यहाँ मैं पैन में बहुत ही थोड़ा सा सरसों का तेल लिया है मैंने यहाँ पे। जब ये तेल गर्म हो जाए फिर मैं इसमें यहाँ पे Rai ऐड करूँगी। Rai ऐड करने के बाद मैं इन सारे पीसेस को इसमें इसमें सेकने के लिए रख दूँगी। मैं इसको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे सेकूँगी और ढक के हम इसको अलट पलट करके सेकते रहेंगे। इसको बीच बीच में चेक करते रहिएगा और इसको अलट पलट करके चेक करते रहेंगे। अब इसको, अब ये ऑलमोस्ट तैयार है। ये अच्छे से जब ये सिक जाए, एक बार आप ज़रूर ट्राई करिएगा। हर चीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करनी चाहिए। जब ये सिक जाए फिर मैं इसमें थोड़ा सा चाट मसाला ऐड करूँगी। चाट मसाला इसके ऊपर स्प्रिंकल करके फिर ये रेडी टू सर्व है। इसको ज़रूर एक बार बना के ट्राई कीजिएगा। जिन लोगों को chukundar पसंद है उन लोगों को तो ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा और बहुत इजी है बनाने में। इसको आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मेरा मानना हमें हर चीज़ ट्राई करनी चाहिए और ये इसको गर्मा गर्म सर्व कीजिए खाने में, बहुत ही अच्छी लगेगा, कुछ अलग सा फ्लेवर आता है।
इसको अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो उसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। देखिए इसे इस तरीके से लगती है। जो लोग मेरी वीडियो देख रहे हैं उसके लिए थैंक यू।